हाय, मैं doctor Sadiq Khan, zonal medical at Madhavbaug, आज हमारे पालनपुर के क्लिनिक से बहुत ही इंटरेस्टिंग केस लेकर आया हूँ। जब हार्ट अटैक आता है तो एक्चुअली होता क्या है, तो आपके हार्ट के किसी एक पार्ट को, किसी एक हिस्से को खून की सप्लाई कम हो जाती है। वहाँ के जो ब्लड सप्लाई करने वाली नली है उसमें ब्लॉक हो जाने की वजह से, उसमें ब्लड क्लॉट जमा हो जाने की वजह से अगर वो वहाँ के एरिया को खून सप्लाई नहीं मिलता तो वो हमें हार्ट अटैक की सिचुएशन में डाल देता है। इसका इलाज माधवबाग में हो सकता है। तो चलिए रिपोर्ट्स और सबूत के साथ देखते हैं। हमारे जो पेशेंट थे उन्हें blockages की और आईएचडी मतलब कि जैसे इस्केमिक heartdisease, जहाँ पर हार्ट के किसी हिस्से को खून की सप्लाई कम होना, ये प्रॉब्लम थी। इसी की वजह से उन्हें सांस फूलने की तकलीफ हो रही थी और वो ये चार गोलियाँ ले रहे थे। इसके बावजूद उनको वो तकलीफ थी। उन्होंने माधवबाग की ट्रीटमेंट ली। माधवबाग की ट्रीटमेंट लेते वक्त तकरीबन नाइन के जी उन्होंने वेट लॉस किया। उनकी जो दवाइयाँ चल रही थी वो दवाइयाँ भी कम हो गई और उनकी हार्ट की फंक्शनिंग जो थी वो पूरी तरह से नॉर्मल आ गई। Cholesterol लेवल्स कंट्रोल हुआ। पर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रिपोर्ट यहाँ पर है। उनकी टू डी की अगर आप रिपोर्ट देखेंगे तो उनका जो पंपिंग थी, EjectionFraction था 55% से बढ़कर 65% हो गया। बट उससे भी ज्यादा अच्छा जो मैंने आपको बताया था कि क्या वो ब्लड सप्लाई पूरी तरह से ठीक होगा, तो अगर यहाँ पर आप ये जो फोटो देख रहे हैं ये टू डी एको में ही एक एडवांस टेस्ट किया जाता है जीएलएस, उसकी रिपोर्ट है, उसकी इमेज है। अगर आप पहली वाली ऊपर की इमेज देखेंगे और जो ये सफेद वाला हिस्सा दिख रहा है इसमें कुछ भाग जो लाल है तो वहाँ पर चोट लगी हुई, वहाँ पर कहीं ना कहीं तकलीफ में है क्योंकि वहाँ पर अभी चाहिए वैसा ब्लड सप्लाई नहीं हो पा रहा है। और अगर आप वही नीचे की फोटो में देखेंगे तो वो पूरी तरह से ठीक है, नॉर्मल की तरफ जा रहा है, अभी वहाँ पर कोई भी चोट नहीं दिख रही। अगर ये रेड वाली साइड देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो एकदम से बिल्कुल व्हाइट एरिया है उसी एरिया के करस्पॉन्डिंग में एक व्हाइट एरिया है, वहाँ पर ब्लड सप्लाई कम है। और नीचे अगर आप देखेंगे तो अब वो हल्का हल्का लाल होने लगा है, उसमें एक पिंकिश टोन आ गया है, मतलब वहाँ पर ब्लड फ्लो फिर से शुरू हो चुका है। तो यहाँ पर हम आँखों से देख सकते हैं कि खून का सप्लाई फिर से रिस्टोर हो गया है, जिस किसी कारण की वजह से, चाहे ब्लॉकेज हो या खून की गुठली हो, जिसकी वजह से अगर वो नली ब्लॉक हो गई थी तो वो खुलने लगी है। और इसी का नतीजा है कि आज पेशेंट रेगुलरली एक्सरसाइज करता है, जिम करता है और फिर भी उसे कोई तकलीफ नहीं हो रही है। एक हेल्दी हैप्पी लाइफ वो जी रहे हैं। अगर आप भी आपके heartdisease को इसी तरीके से रिवर्स करके एक हेल्दी और एक्टिव लाइफ जीना चाहते हैं तो आप हमारे माधवबाग के क्लिनिक जरूर आइए। और आप अगर पालनपुर शहर या उसके आसपास रहते हैं तो जाकर मिलिए हमारे डॉक्टर डॉक्टर दर्शन जोशी जी से, जो बहुत बढ़िया तरीके से heartdisease, हृदय रोग मुक्त भारत, ये मिशन माधवबाग का लेकर के वहाँ पर काम कर रहे हैं।